गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ने वाले हैं M.Sc final physics के अंदर एडवांस quantum physics को। और एडवांस quantum physics के अंदर हम यूनिट नंबर फोर्थ को स्टार्ट कर रखी थी और यूनिट नंबर फोर्थ का जो आज का टॉपिक है वो हमारे पास रहेगा Moller scattering. और यहाँ पर हम Moller scattering के साथ फाइनमैन डायग्राम बनाएंगे, Feynman diagram of Moller scattering, आप ये समझें। तो इससे पहले हमने कॉम्पटन scattering को पढ़ा है। यदि आपने कॉम्पटन scattering नहीं पढ़ी है तो आप पीछे जाकर के कॉम्पटन scattering पढ़ सकते हैं। तो शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो रहेगा Moller scattering. और इससे पहले हमने S second order S matrix पढ़ी थी। तो सेकंड ऑर्डर एस मैट्रिक्स के अंदर हमने सिक्स टर्म निकाली थी। यदि आपने ये वीडियो नहीं देखा तो आप पीछे जाकर के देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। और वहां पर जो सिक्स टर्म थी वो हमारे पास कुछ इस तरह से थी। देखो ये हमारे पास सिक्स टर्म है। ये पहली टर्म थी जिसमें हमने नो पेयरिंग टर्म्स लिखी है, नो पेयरिंग टर्म्स थी। इसके बाद हमने एस टू लिखा है, एस टू, एस टू में हमने वेव फंक्शन की वेव फंक्शन के साथ वन पेयरिंग टर्म्स है, लेकिन किसकी है, वेव फंक्शन की वेव फंक्शन के साथ पेयरिंग है। और आज हम पढ़ने वाले हैं एस टू थ्री को, जिसमें हमारे पास ऑपरेटर की और ऑपरेटर के साथ क्या है, पेयरिंग है। तो इसी के बेस पर हम Moller scattering को समझेंगे। और ये जो टर्म्स है ये रिप्रेजेंट करती है Moller scattering को। तो शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। तो आज देखो, इससे पहले हमने कॉम्पटन scattering को पढ़ लिया था, इससे पहले हमने कॉम्पटन scattering को पढ़ लिया है। और यदि आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आप पीछे जाकर के प्लेलिस्ट में इस वीडियो को देख सकते हैं, कंप्लीट मैंने इसको समझाया है। और आज का जो टॉपिक रहे, रहेगा वो हमारे पास है Moller scattering. तो हम टॉपिक को डाल लेते हैं और टॉपिक हमारे पास है Moller scattering, Moller scattering, ठीक है, Moller scattering रहेगा। और यहाँ पर सबसे पहले आप इसका बेसिक जो स्कैटरिंग है उसको समझेंगे। और बेसिक स्कैटरिंग ये कहती है कि इलेक्ट्रॉन की आप इलेक्ट्रॉन के साथ यदि स्कैटरिंग करवाते हैं और बाद में भी आपको इलेक्ट्रॉन के साथ इलेक्ट्रॉन मिलता है तो इसका Moller scattering बोलते हैं। यहाँ पर हम पर्टिकुलर स्कैटरिंग की बात नहीं करेंगे, हम यहाँ पर बात करने वाले हैं केवल फाइनमैन डायग्राम की, कि हम उसका मैथमेटिकल टर्म्स और उस मैथमेटिकल टर्म्स का रिप्रेजेंटेशन किस तरह करेंगे, केवल इस चीज़ को हम यहाँ पर सीखते हैं एडवांस क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर। तो सिंपल आपके पास जो एस थ्री टू था, यानी कि सेकंड ऑर्डर जो एस मैट्रिक्स थी उसका जो थ्री वाला पार्ट था उसको हम एक बार लिखना चाहेंगे। तो आप लिखोगे to describe this matrix, to Describe this matrix, this scattering लिख लीजिए चाहिए, this scattering, this scattering wave consider terms, wave consider terms. आपको मैं नोट टू नोट्स लिखवा रहा हूँ, फालतू कुछ भी नहीं लिखवाऊंगा। From S to three, S two three. अब इस एस टू थ्री की जो वैल्यू है वो हम आपको बता देता हूँ। ये थी आइटा ई की पावर टू अपॉन में फैक्टोरियल टू, यानी कि टू लिख सकते हैं, माइनस इनफाइनाइट से लेकर के plus infinite and minus infinite से लेकर के आप लिखोगे प्लस इनफाइनाइट। और यहाँ पर था डी फोर एक्स वन और यहाँ पर था डी फोर एक्स टू, और यहाँ पर आपको मिलेगा normal product, normal product of पहले कोष्टक में लिखेंगे psi bar gamma alpha A alpha और साई, ये एक्स वन के साथ है, एक्स वन वर्टेक्स पे है, और दूसरा है psi bar gamma beta A beta and psi with the function of x two, ये हमारे पास था। अब यहाँ पर हमने क्या किया था, ऑपरेटर की ऑपरेटर के साथ पेयरिंग करवाई थी, ऑपरेटर की ऑपरेटर के साथ पेयरिंग करवाई है। और जब हम ऑपरेटर की ऑपरेटर के साथ पेयरिंग करवाएंगे तो इस टर्म को हम इस तरह लिख पाएंगे। सो हम लिखेंगे A alpha with the function of x one and A beta with the function of x two is equal to iota D alpha beta and x one minus x two. यानी कि इन दोनों के जो पेयरिंग टर्म्स हैं, इन दोनों का जो पेयरिंग है, उस पेयरिंग को आप ऐसा लिख सकते हैं, इस तरह से हम रिप्रेजेंट करेंगे। और इसको हम एक वेवी लाइन के द्वारा क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। इसको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे देंगे और इसको आप इक्वेशन नंबर सेकंड दे देंगे, और आप सिंपली इक्वेशन नंबर जो सेकंड है उसको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रख देंगे, तो आपको मिलेगा S two three is equal to iota E का स्क्वायर अपॉन में टू है एंड माइनस इनफाइनाइट से लेकर के प्लस इनफाइनाइट और D for x one and minus infinite से लेकर के plus infinite and D for x two with the normal product of, अब देखिए psi bar and gamma alpha. अब आप देखेंगे ए अल्फा की पेयरिंग हो चुकी है तो उसको हम नहीं लिखेंगे और बचे हुए टर्म्स को लिखेंगे psi with the function of x one. और जो पेयरिंग की हमने ए अल्फा और ए बीटा की जो पेयरिंग की है उसको हम लिखेंगे यहाँ पर आइटा डी अल्फा बीटा, ऐसा भी लिख सकते हैं। और आप चाहो तो इसके अंदर x one minus x two लिख सकते हैं, ये फंक्शन इसका। और यहाँ पर जो अगले टर्म्स है वो हमारे पास कितनी बची है, वो बची है कि psi bar गामा बीटा और केवल psi with the function of x two, और इसको देंगे equation number three. And equation number three represent the Moller scattering. अब लिख लेंगे here equation number three, equation number three represent, represent, uh, Moller scattering, Moller scattering, ठीक है, किसको रिप्रेजेंट करता है? Moller scattering को रिप्रेजेंट करता है। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर हमारे पास जो स्कैटरिंग थी, ये देखो ये बेसिक है। यहाँ पर इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर कि जो बेसिक इक्वेशन है स्कैटरिंग की उसको हमेशा याद लिखेंगे और याद भी रखेंगे कि इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन के साथ स्कैटरिंग है उसको हम Moller scattering बोल रहे हैं। वो इसलिए काम में लेनी होती है क्योंकि यहाँ पर हमारे पास जो वेव फंक्शन है या फील्ड फंक्शन जो है, ये जो फील्ड फंक्शन है ये हमारे पास साई बार है। यहाँ पर आप प्लस माइनस प्लस माइनस लेते हैं। अब इसमें कौन सा प्लस लेना पड़ेगा, कोई ना कौन सा माइनस लेना पड़ेगा, ये इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आपके पास स्कैटरिंग कैसी है। बाकी आप सोल्व करके सारी टर्म्स निकाल सकते हो। इसमें से केवल और केवल दो टर्म्स जो होंगी वो आपको रिप्रेजेंट करेंगी किसको, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन स्कैटरिंग को। तो पहले हम इसमें प्लस माइनस को रख देते हैं, यानी कि मेरा मतलब ये है कि आपके पास जो इक्वेशन नंबर थ्री आई है उसमें साई बार आया है, साई आया है, तो आप उसकी वैल्यू रखोगे और वैल्यू क्या होगी, देखो साई बार की जो वैल्यू थी वो हमारे पास है psi bar plus and plus psi bar minus, और एक आप रखोगे साई की वैल्यू जो कि रहेगी psi plus and plus psi minus. जब आप दो टर्म्स ये और दो टर्म्स ये रखोगे और आप आपस में मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल आपके पास फोर टर्म्स आएंगी, जिसमें पॉजिट्रॉन की टर्म्स भी होंगी और इलेक्ट्रॉन की टर्म भी होंगी। लेकिन हमें क्या करना है, केवल और केवल इलेक्ट्रॉन्स वाले टर्म्स लिखनी है। और इलेक्ट्रॉन्स वाले टर्म्स में क्या-क्या होता है, देखो इलेक्ट्रॉन्स के अंदर केवल साई बार माइनस और एक साई प्लस होता है, जो कि इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन के एनिलेशन और इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को रिप्रेजेंट करते हैं। तो सिंपली हम जो भी वेव फंक्शन होगा उसमें साई बार जहां आएगा वहां पर साई माइनस लिखेंगे और साई आएगा वहां पर साई प्लस कर लेंगे, ताकि हमारे पास इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के लिए वो रिप्रेजेंट हो सके। यदि हम इन सब टर्म्स को रखेंगे तो बहुत बड़ी टर्म्स हो जाएंगी, चार टर्म्स आएंगी, उनको सोल्व करेंगे तो उसमें से भी वही बात है, दो ही टर्म रिप्रेजेंट करेंगी। तो हम क्या करते हैं, सिंपली जो टर्म्स हैं उनको लिख लेते हैं। तो देखिए आप लिखोगे above equation three, uh, give four contributions. आप लिखोगे above equation number three four contribution, यानी कि चार का कंट्रीब्यूशन होगा, फोर कंट्रीब्यूशन, ये मैंने आपको बता दिया है। From initial to final, from initial state to final state, okay. And the part of S matrix, and the part of S matrix, S matrix which affect transition, which affect transition, transition initial to final, initial state to final state. Okay, तो इसमें आप ऐसे लिख सकते हैं। तो एक चीज़ और होती है, इलेक्ट्रॉन जो है, पहला इलेक्ट्रॉन है आपके पास प्लस एक दूसरा इलेक्ट्रॉन है, और स्कैटरिंग के बाद पॉसिबिलिटी हो सकती है पहला इलेक्ट्रॉन पहले में रहे प्लस दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे में रहे, लेकिन इसके साथ ऐसा हो सकता है कि आपके पास पहला इलेक्ट्रॉन दूसरे में चला जाए और दूसरा इलेक्ट्रॉन पहले में चला जाए। तो आप इसको दो तरीके से लिखेंगे, S A and plus S B form में। और एस ए एस बी क्या है कि एस ए जो है वो रिप्रेजेंट करेगा कि पहला इलेक्ट्रॉन वेव फंक्शन का पहले में रहे और दूसरा दूसरे में रहे, और ये चेंज होता है पहला दूसरे में दूसरा पहले में, तो उसको एस बी से रिप्रेजेंट करेंगे। एक बार हम वेव फंक्शन लिखेंगे, सॉरी एस मैट्रिक्स लिखेंगे तो हमें पता लग जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो एस ए होगा, एस ए यानी कि ये टू मैट्रिक्स है और इसमें भी थ्री वाली थी और इसमें हम क्या लिख रहे हैं, ए लिख रहे हैं, और इसकी जो वैल्यू होगी वो हमारे पास रहेगी आइटा ई का स्क्वायर अपॉन में two, okay, and integration minus infinity to plus infinite and d four x one and minus infinite to plus infinite and d four x two, d four x two and norm product of आप लिखोगे कोष्टक के अंदर साई बार गामा अल्फा और psi with the function of x one and iota d alpha beta. आप फंक्शन मत लिखिए, बड़ा हो जाएगा थोड़ा। और दूसरा है psi bar and gamma beta and psi with the function of x two. ये था। एक बार मैं दोनों टर्म्स को लिख लेता हूँ फिर आपको बताऊंगा। और दूसरा है एस थ्री बी, और ये भी कौन सी है, टू वाली है, और इसको लिखेंगे आइटा ई का स्क्वायर अपॉन में two and minus infinite to plus infinite and d four x one and minus infinite to plus infinite and d four x two, d four x two and normal product of ये रहेगा हमारे पास psi bar gamma alpha psi with the function of x one and iota d alpha beta and psi bar gamma beta और psi with the function of x two. अब देखिए पहले हम क्या करने वाले हैं, पहले हम यहाँ पर लिखेंगे, देखिए हम्म, साई बार हमें माइनस का रखना होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करेगा। दूसरा आपको क्या करना है, इसको प्लस रखना है, ठीक है। इसको आप क्या रखेंगे, माइनस रखेंगे, और इसको क्या रखेंगे, प्लस रखेंगे, ओके। ऐसे ही दूसरे वाले में भी आप क्या करेंगे, इसको आप माइनस करेंगे, इसको आप प्लस करेंगे, इसको आप माइनस करेंगे, इसको आप प्लस करेंगे। अभी हमारे पास जो दोनों टर्म्स हैं वो क्या हो गई हैं, सेम हो गई है, लेकिन हम फील्ड फंक्शन को चेंज करने वाले हैं। देखो जब पहला इलेक्ट्रॉन पहले में और दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे में रहेगा तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं psi one and psi one plus one, इसको आप टू एंड इसको भी आप लिख सकते हैं टू लिख सकते हैं। लेकिन दूसरे वाले में थोड़ा चेंज होगा, इसमें आप ऐसा लिख सकते हैं टू वन और इसमें भी वन एंड टू, इस तरह से रिप्रेजेंटेशन होगा। तो ये डिफर डिफर हो जाएंगी और इसको देंगे इक्वेशन नंबर फाइव एंड इसको देंगे इक्वेशन नंबर सिक्स। और हम दोनों को क्या करने वाले हैं, दोनों का रिप्रेजेंटेशन करेंगे, दोनों का क्या करेंगे, रिप्रेजेंटेशन करेंगे, किस तरह से रिप्रेजेंटेशन होगा। तो देखो सिंपली सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इक्वेशन नंबर फाइव, यानी कि बाई इक्वेशन नंबर फाइव हम किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। तो एक बार मैं इक्वेशन नंबर फाइव जो है उसको लिख लेता हूँ, ठीक। तो हमारे पास वो टर्म्स टर्म्स लिख लेंगे अपन कि नॉर्मल प्रोडक्ट ऑफ, आगे की टर्म सेम रहेंगी, वो नहीं लिख रहा मैं। ये था साई बार, ये कोष्टक बड़ा है, psi bar minus one gamma alpha and psi one, और ये प्लस था, ये तो माइनस प्लस ही होंगे क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करेंगे, और X, X one, sorry X one, और दूसरा है psi bar minus gamma beta and psi plus, यहाँ पर आप लिखोगे टू और यहाँ पर भी आप लिखोगे टू। अब इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे करने हैं, और इसमें इसके साथ था आइटा डी अल्फा बीटा, ये था। सबसे पहले देखेंगे आप कि यहाँ पर गामा अल्फा है और गामा बीटा है, और इसके स्टार्टिंग में अपने पास मल्टीप्लाई में था आइटा ई का स्क्वायर, तो यहाँ से एक आइटा ई इसके साथ लगा देंगे और एक आइटा ई इसके साथ लगा देंगे, और दोनों ही किसको रिप्रेजेंट करेंगे, वर्टेक्स को। तो पहला वर्टेक्स जो है हमारे पास यहाँ पर है और इसको हम रिप्रेजेंटेशन करेंगे आइटा ई गामा अल्फा से, और दूसरा वर्टेक्स आप यहाँ बना लेंगे और इसको रिप्रेजेंट करेंगे आइटा ई गामा बीटा से। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपने लिखा है आइटा डी अल्फा, और आइटा डी अल्फा का जो रिप्रेजेंटेशन है वो एक वेवी लाइन के द्वारा होता है। तो हम इसको एक वेवी लाइन के द्वारा इस तरह से क्या करेंगे, शो करेंगे।
इस तरह से, ठीक है। ये थोड़ा सही नहीं बना ज़्यादा। और इसको लिखेंगे iota d alpha beta with the function of x one minus x two. अब सबसे पहले एक्स वन पर आएँगे। देखो यह एक्स वन है और ये वर्टेक्स भी हमारे पास कौन सा है, एक्स वन वर्टेक्स है। तो साई बार माइनस जो है, साई बार जो माइनस है वो हमारे पास रिप्रेजेंट करता है इलेक्ट्रॉन के एनिलेशन को, सॉरी इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को। हम इसको इस तरह से बनाएँगे और इसको लिखेंगे कि psi bar minus one with the function of x one, और ये इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को शो करेगा, ठीक। और जो दूसरा है साई प्लस, जो कि इलेक्ट्रॉन के एनिलेशन को शो करता है, इलेक्ट्रॉन के एनिलेशन को शो करेगा, तो इसको लिखेंगे psi plus with the function of x one, और ये वन है और ये इलेक्ट्रॉन के एनिलेशन को शो करेगा। अब आप एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, हमने कहा था कि माइनस वाली टर्म सारी इधर होनी चाहिए, प्लस वाली सारी टर्म्स इधर होनी चाहिए, वो भी चीज़ को आप ध्यान रखेंगे डायग्राम बनाते समय। अब हम दूसरे वर्टेक्स पर आते हैं और दूसरे वर्टेक्स पे हम देख पाएँगे कि यहाँ पर साइन टू और साई, साई बार माइनस टू है और साई प्लस टू है, दोनों का रिप्रेजेंटेशन करेंगे। तो साई बार जो माइनस है वही रिप्रेजेंट करेगा क्या, इलेक्ट्रॉन का क्रिएशन। हम इसको ऐसे लिखेंगे और ये है psi bar minus two with the function of x two, और ये इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को शो करेगा, इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को। और एक हमारे पास ये रहेगा, इस तरह बनाएँगे और इसको लिखेंगे साई प्लस वन, सॉरी ये रहेगा two with the function of x, x two, और ये इलेक्ट्रॉन के एनिहिलेशन को शो करता है। और ये जो डायग्राम है ये इस पूरी टर्म्स को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। तो ये Moller scattering का डायग्राम है हमारे पास, किसका है, Moller scattering का डायग्राम। अब दूसरा और ले देखते हैं जिसमें वन में टू और टू में वन था, उसको हम और शो करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम उस टर्म को रिप्रेजेंट कर लेते हैं एस थ्री बी टू, ये थी, और ये था आयोटा ई का स्क्वायर अपॉन में टू एंड माइनस इनफाइनाइट से लेकर के plus infinite and d four x one and minus infinite से लेकर के plus infinite and d for x two and normal product of psi bar minus gamma alpha and psi plus with the function of x one and iota d alpha beta and psi bar minus a beta और psi plus with the function of x two, ये था।
सबसे पहले गामा अल्फा और गामा बीटा को देखेंगे और इसके साथ यहाँ पर देखो आइटा ई एक बार इसके साथ लगा देंगे और एक आइटा ई को इसके साथ लगा देंगे, दोनों खत्म हो गए। तो सबसे पहले हम यहाँ बनाते हैं और ये है आइटा ई गामा अल्फा और इसमें इसके नीचे एक वर्टेक्स और बना देते हैं, यह है आइटा ई गामा अल्फा। और सबसे पहले हम इसको बनाएंगे आइटा डी अल्फा को और इसको रिप्रेजेंट करते हैं एक वेवी लाइन के द्वारा, एक वेवी लाइन के द्वारा। देखो पिछले डायग्राम में जो आपकी ये वेवी लाइन थी ये थोड़ी सही नहीं बनी थी, इसको आप इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है ना। ये थोड़ा अच्छा बन रहा है फोटोन की तरह। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा था अपन ने टू और फिर वन, ठीक है ना। यहाँ पर हमने लिखा था टू, यहाँ पर लिखा था वन, यहाँ पर लिखा था वन और यहाँ पर लिखा था टू, इस तरह से। तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं। सबसे पहले आएंगे पॉइंट एक्स वन पर, तो एक्स वन हमारे पास ये है, इसको भी आप लिख देंगे iota d alpha beta x one minus x two. X one पर क्या क्या है, साई बार माइनस टू। तो आप साई बार का मतलब है कि आप उसको एक स्ट्रेट लाइन से रिप्रेजेंट करेंगे, एक स्ट्रेट लाइन से रिप्रेजेंट करेंगे और इसका डायरेक्शन रहेगा हमेशा बाहर की तरफ, क्योंकि ये शो करता है इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को, इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को शो करता है। और यहाँ पर लिखेंगे साई बार टू, ओके। और यहाँ पर आपके पास फंक्शन भी एक्स टू होगा, क्योंकि ये एक्स टू का यानी कि दूसरा इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर पहला आना चाहिए था लेकिन हमने इसकी जगह क्या कर दिया है, दूसरा कर दिया, इसलिए यहाँ पर दो आएंगे। और इधर हमारे पास है दूसरा स्ट्रेट लाइन को मिलाएंगे इस तरह से, और ये रिप्रेजेंट करेगा हमारे पास साई वन प्लस को और फंक्शन ऑफ एक्स वन, यानी कि वर्टेक्स एक्स वन पर एक इलेक्ट्रॉन दूसरा आ गया है, ठीक है। और दूसरा कहाँ चला जाएगा, पहले वाले पे। तो ऐसे ही इधर भी रिप्रेजेंटेशन करेंगे, इधर भी रिप्रेजेंटेशन करेंगे, और ये कुछ इस तरह से रहेगा, इस तरह से ये रहेगा साई प्लस एक्स टू, ठीक है ना। लेकिन जो इलेक्ट्रॉन यहाँ का जो इलेक्ट्रॉन था वो यहाँ आ गया है, यानी कि psi one bar minus x one लिखेंगे आप इसको, और ये इलेक्ट्रॉन के क्रिएशन को शो करेगा और ये इलेक्ट्रॉन के एनिहिलेशन को शो करेगा, और ये भी हमारे पास इलेक्ट्रॉन के एनिहिलेशन को शो करेगा। और ये हम पूरी जो टर्म्स है ये हमारे पास Moller scattering को शो करेगी, Moller scattering को शो करती है, Moller scattering, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं Feynman diagram, Feynman diagram for Moller scattering. तो ये हमारे पास मोलर स्कैटरिंग का फाइनमैन डायग्राम है और ये जो टर्म थी वो एस टू थ्री बी वाली टर्म्स है उसको रिप्रेजेंट करेगी। और इसके आगे हम जो बची हुई है भाभा स्कैटरिंग उसको भी हम पढ़ेंगे। मोलर स्कैटरिंग, कॉम्पटन स्कैटरिंग हमने पढ़ लिया और मोलर स्कैटरिंग हमारे पास यहाँ पर खत्म होती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड डे। और आपको यदि सारी स्कैटरिंग देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जा करके एक बार देख लेंगे, वहाँ पर आपको सारी की सारी जो यूनिट नंबर फोर्थ है उसके सीरियल वाइज वीडियो आपको मिल जाएंगे।